हरे कृष्ण। अक्सर ये प्रश्न हमसे कहा जाता है कि आप इस्कॉन वाले लोग पुरुषों को धोती कुर्ता पहनने के लिए प्रोत्साहित करते हैं और महिलाओं को साड़ी। अरे भक्ति तो हृदय की बात है, ये तो मेरे और भगवान के बीच के प्रेम संबंध की बात है, इसमें ड्रेस कहां से बीच में आ गई? तो देखिए, इसमें कोई भी संशय नहीं है कि भक्ति जो है वो हृदय की भावना पे डिपेंड करती है, उसके ऊपर निर्भर है। लेकिन इसका ये अर्थ नहीं कि जो एक्सटर्नल्स या सो कॉल्ड बाहरी चीजें हैं उनका कोई प्रासंगिकता या रेलेवेंस नहीं है। देखिए, हम सभी तो आत्मा है, हम सब गीता में ये पढ़ते हैं ना, देहिनो अस्मिन् यथा देह। लेकिन हम जानते हैं कि फिलहाल हम लोग इस शरीर में हैं। तो कोई व्यक्ति अगर ये कहे अरे मैं तो आत्मा हूं, ये तो शरीर तो बाहरी आवरण है, बाहरी कवरिंग है, मुझे खाना खाने की क्या जरूरत है, तो ऐसा व्यक्ति कितने दिन तक जीवित रहेगा? नहीं। जब हम इस संसार में हैं, भौतिक संसार में हैं, तो हमको अपना नित्य स्थिति आत्मा का धर्म और अपना नियत स्थिति अपने शरीर का धर्म भी देखना पड़ता है, है ना। सामाजिक धर्म को भी समझना पड़ता है, सब चीजों को बैलेंस करके चलना पड़ता है। तो देखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है कि जो हम कपड़े पहनते हैं उसका काफी हद तक हमारी चेतना पर असर पड़ता है। नो डाउट, इसमें कोई संशय नहीं है कि भक्ति करने के लिए कोई भी आवश्यक नहीं है, लेकिन जब हमें एक लंबे समय तक एक समाज को चलाना है, उसे आगे बढ़ाना है, तो इन बाहरी चीजों का भी ध्यान रखना महत्वपूर्ण है। जैसे मैं आपको उदाहरण दूंगा, जो हमारे देश के सेना के जवान हैं, आर्मी ऑफिसर्स हैं, भाई सेना का कार्य है देश की रक्षा करना, दुश्मनों से और अंदर जो लोग आतंक बचा रहे हैं, जो समस्या कर रहे हैं, उनसे हमारे देश के लोगों की रक्षा करना। तो इसके लिए क्या वो ड्रेस पहनना जरूरी है क्या? क्या पुलिस को खाकी पहनना जरूरी है क्या? क्या पैंट शर्ट में वो लोग लड़ाई नहीं कर सकते? कर सकते हैं, और कभी-कभी करते भी हैं। अगर इमरजेंसी आती है, अगर आतंकवादी घुस गया है, तो थोड़ा ना व्यक्ति बोलेगा आतंकवादी रुको, पहले मैं ड्रेस पहन के आता हूं फिर लड़ूंगा, ऐसा थोड़ी ना होता है। इमरजेंसी में कुछ भी करेंगे चलेगा, लेकिन सामान्य तौर पर वो आर्मी का जो ड्रेस है वो उस सैनिक के अंदर एक देशभक्ति की भावना जगाता है कि ये जो ड्रेस है, ये जो यूनिफॉर्म है, ये मेरे देश के लोगों की जिम्मेदारी है मेरे ऊपर। तो इसी प्रकार से जब हम धोती कुर्ता पहनते हैं, साड़ी पहनते हैं, तो ये हमें याद आता है कि हम ये जो ड्रेस पहने हैं, ये जो आवरण हम रखे हैं, ये हमें कृष्ण की सेवा के लिए प्रयोग करना है।
और दूसरा, अगर धोती कुर्ता पहन के मैं कोई गलत कार्य करूंगा, मान लीजिए मैं किसी शराब खाने में चले जाता हूं, किसी कसिनो में चले जाता हूं, तो लोग बोलेंगे नहीं, अरे प्रभु जी आप तो धोती कुर्ता पहन के कसिनो में क्या कर रहे हैं। तो इस प्रकार से ये हमारी रक्षा भी करता है, क्योंकि हमारे ऊपर पॉजिटिव प्रेशर डालता है। जैसे कॉलेज के बच्चे, कॉलेज के बच्चों की यूनिफॉर्म होती है, तो कॉलेज के बच्चे अगर कुछ कहीं घूमने फिरने चले जाएं, कुछ अनाप शनाप काम करने लगे, तो लोग जो है प्रश्न कर सकते हैं। तो इसलिए ये हमारे कल्चर की, हमारी सभ्यता का पार्ट है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि हमेशा आपको धोती कुर्ता पहनना ही है और साड़ी पहनना ही है और आप और कुछ नहीं पहन सकते, पहन सकते, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रयास करना चाहिए कि एटलीस्ट जब मंदिर आए या घर में, तो जितना हो सके जहां पर उचित है, हम वैदिक जो हमारे ड्रेसेस हैं, वैदिक जो हमारे आवरण हैं, उनको ग्रहण करेंगे तो हमारा भगवान से कनेक्शन बनाना आसान रहेगा, है ना। तो ये वैदिक ड्रेसेस जो हैं ये कंपलसरी नहीं है ये, लेकिन ये होने से फेवरेबल है, इनको होना अच्छा है। हरे कृष्ण।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.